क्या आपको पता है free fire में से कई सारी चीजें हैं जिनके बारे में आप जानते तक नहीं हो क्योंकि आप एक न्यू प्लेयर हो। एंड आज के वीडियो में हम लोग ऐसे कुछ ओल्ड थिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं जिनके बारे में आपको शायद ही पता होगा। तो ये वीडियो होने वाला है आप सभी लोगों के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग, सो इस वीडियो को जरूर से पूरा एंड तक देखिएगा। लाइक क्या आपको पता है पहले free fire में ऐसा एक टाइम था, उस टाइम पीरियड में आप लोग गेम खेल नहीं सकते थे। अभी आप चौबीस घंटे गेम खेल सकते हो, लेकिन पहले ऐसा कुछ टाइम पीरियड था, उस टाइम पीरियड के अंदर आप लोग free fire नहीं खेल सकते थे। और अभी के टाइम पे most demanding and most rare bundle, hip hop bundle and criminal bundles होते थे, बट आज से दो साल पहले सबसे ज्यादा और रेयर बंडल कुछ और ही हुआ करता था।
और
एंड वो कौन सा बंडल हुआ करता था मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो आज का वीडियो होने वाला है काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग, सो याद से वीडियो को बिना भूले लाइक कर देना एंड चैनल पे नए हो तो प्लीज SUBSCRIBE करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस पर जरूर सेट कर देना, क्योंकि आप लोग हमारे चैनल पे free fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहेगी। और हाँ गाइस, सबसे पहले मैं आपको अपने फ्रेंड के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है माइंडेड गेम।
अब गाइस आप
आपको ये बात तो पता ही है कि कोई बंदा अपने चैनल पे बहुत ज्यादा मेहनत करता है बट स्टिल उसे ग्रोथ नहीं मिलती, अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, तो बंदा कितना ज्यादा टूट जाता है। एंड ये मेरा फ्रेंड काफी ज्यादा मेहनत करता है बट स्टिल इसे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है। एंड ये बंदा काफी ज्यादा गिव अवेज करता है, इसका गेम प्ले भी अच्छा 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 कंटेंट भी लाता है, बट स्टिल इसे कोई सपोर्ट नहीं मिलता है।
है
तो आप लोग दिखा दो कि जी डब्ल्यू आर्मी की पावर क्या होती है एंड जाके जैसे बंदे को सपोर्ट करो, खूब सारा प्यार दिखाओ।
oldest thing नंबर सेवन।
क्या आपको पता है एक टाइम ऐसा भी था हमारे free fire गेम में, अगर रैंक गेम खेलते हो, अगर आप ग्रैंड मास्टर हो या फिर कोई भी रैंक में हो, आपका रैंक कभी माइनस होगा ही नहीं।
अभी
अभी के टाइम पे ऐसा होता है अगर हम उतरते बराबर मर जाएंगे तो हमारा चालीस पचास माइनस हो जाता है, बट एक टाइम ऐसा था हमारे free fire गेम में जिसमें हमारा रैंक माइनस होता ही नहीं था, सिर्फ और सिर्फ प्लस ही होता था। अब काफी बंदे ये सोच रहे होंगे यार ये तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, ये आखिर कब और कैसे हुआ था, और ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ओल्ड प्लेयर्स को ही पता होगी। तो ओल्ड प्लेयर्स आप लोग कहाँ हो, मुझे कॉमेंट में बताओ कि यार आपको पता था या नहीं ये बात। तो ये बात है आज से कुछ दो साल पहले की, जब free fire में पहली बार रैम्पेज आया था और एक इवेंट शुरू था। उस टाइम पे दोपहर एक बजे से लेके तीन बजे तक हम कितना भी रैंक खेल रहे हमारा रैंक माइनस नहीं होगा। एंड ये दो साल पहले की बात है एंड प्रूफ तो आप लोग बैकग्राउंड में देख ही सकते हो। एंड इस टाइम पे मैंने सोचा था कि मैं बहुत ज्यादा इस चीज का फायदा उठाऊंगा, मैं बहुत ज्यादा गेम खेलूंगा, बट सैड लाइफ में पहले मम्मी के मोबाइल में खेलता था ना, मेरे पास मोबाइल नहीं था, मेरे पास जो मोबाइल था वो खतरनाक था भाई, बहुत ज्यादा डेंजरस फोन था मेरा, उसमें free fire चलता ही नहीं था। और उस टाइम पे मम्मी मुझे बहुत डांटी, शायद से मैं एक या दो गेम ही खेला, उसके बाद मम्मी ने फ़ोन मांग ली दे मुझे काम है करके, एंड मैं यहाँ पे इस चीज़ का फ़ायदा उठा नहीं पाया। तो अगर आप एक OLD PLAYER हो तो क्या आपने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया था, ये बात मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना।
oldest thing नंबर सिक्स।
क्या आपको पता है पहले जो हमारा पिक हुआ करता था वो कुछ इस टाइप का दिखता था। सबसे पहले आप फ्लोर में देखो नीचे, यहाँ पे आपको क्या देखने मिलेगा, यहाँ पे पत्थर पत्थर देखने मिलेगा आप लोग। ये देखो ये पहले का है एंड अभी देखो ये अभी का है। अभी सब नीचे में घास घास मतलब ग्रीन ग्रीन हो चुका है, बट पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। आप लोग बैकग्राउंड में देखो, पहले यहाँ पे पत्थर पत्थर हुआ करते थे। एंड ये बहुत पहले की बात है, I think दो या ढाई साल पहले की बात हो सकती है, हाँ शायद दो या ढाई साल पहले की बात है। एंड ये चीज़ शायद बहुत कम लोगों को ही पता होगी, एंड अगर पता भी होगी तो नोटिस नहीं किया होगा किसी ने। और इस चीज़ के बारे में सिर्फ और सिर्फ ओल्ड प्लेयर्स को ही पता है। तो क्या आपको ये चीज़ पता थी? ये बात मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर बताना। एंड जैसे जैसे गेम अपग्रेड हुआ, ग्राफिक्स अपग्रेड हुई, उसके बाद वहां से वो पत्थर हटा के वहां पे भी घास डाल दिया गया। Oldest thing number five, free fire में एक टाइम ऐसा था कि हम उस टाइम पे गेम खेल नहीं पाते थे। अब आप लोग सोच रहे हो भाई ऐसा कौन सा टाइम था, हम तो अभी के टाइम पे चौबीस घंटे गेम खेल सकते हैं। बट आपको एक बात बता दूं, तीन साल पहले एक टाइम पे सुबह के दो बजे से लेकर सुबह के छह बजे तक, मतलब चार घंटे हम free fire नहीं खेल पाते थे। वैसे गेम ऑन तो होता था लेकिन हम लोग कोई भी मोड ऑन नहीं कर पाते थे। यहाँ आप बैकग्राउंड में देख सकते हो हर एक मोड लॉक हुआ है। और ये टाइम है सुबह दो बजे से लेकर सुबह के छह बजे तक। अगर आपको अभी भी फेक लग रहा है तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हर एक टीममेट ने रेडी कर रखा है। एंड यहाँ पे स्टार्ट का बटन इनेबल होना चाहिए ना, लेकिन यहाँ स्टार्ट का बटन डिसेबल है, मतलब आप गेम को स्टार्ट ही नहीं कर सकते। इससे ये प्रूफ होता है कि आज से तीन साल पहले हम सुबह दो बजे से लेकर सुबह छह बजे तक free fire खेल नहीं पाते थे। बट अभी ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी free fire आप चौबीस घंटे भी खेल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Oldest thing number four, and इस चीज के बारे में शायद किसी बंदे को पता होगा, I don't think so किसी को पता होगा, बहुत ही कम बंदों को पता होगा। अभी आप बैकग्राउंड में कैरेक्टर देख सकते हो, ये कौन सा कैरेक्टर है, ये मिगुएल है। एंड इसको अच्छे से देखो, इसका फेस किस टाइप का दिखता है। बट मैं आपको एक और फोटो दिखाता हूँ, ये वाली, ये मिगुएल है। लेकिन free fire में जब पहली बार मिगुएल आया था तो वो कुछ इस टाइप का दिखता था। फिर कुछ समय बाद मिगुएल को चेंज करके को अभी जो मिगुएल है कुछ इस टाइप का कर दिया गया। इन शॉर्ट कैरेक्टर का फेस ही चेंज कर दिया free fire ने।
गया।
बट ऐसा क्यों किया? शायद जो कैरेक्टर मिगुएल था इन रियल लाइफ उसको कुछ प्रॉब्लम हो सकती थी free fire का उसके नाम से कोई कैरेक्टर होना या फिर उसका फेस यूज करना free fire, तो इसलिए कुछ पॉलिसीज की वजह से free fire ने कैरेक्टर का फेस ही चेंज कर दिया। ये एक चीज हो सकती है। बट क्या आपको ये चीज पता थी? ये बात मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर बताना। हाँ, अगर आप लोग मुझे छह महीने पहले से फॉलो कर रहे हो ना तो शायद आपको ये चीज पता होगी, क्योंकि इस चीज को मैंने आज से छह महीने पहले अपने फैक्ट वीडियो में कवर किया था।
था।
बाय the way अगर आप लोग अभी तक वीडियो देख रहे हो, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो बिना भूले याद से वीडियो को लाइक जरूर करना। एंड अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करके बाद जो है बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर देना, क्योंकि आप लोग को हमारे चैनल पे free fire से रिलेटेड ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहेगी। सो यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
ना।
Oldest thing number three, and इस चीज के बारे में भी शायद ही किसी को पता होगा। अगर अभी हम वेस्ट अपग्रेड करते हैं हमारा, तो उसी के साथ साथ हेलमेट भी अपग्रेड हो जाता है, ये बात आपको पता ही है। एंड इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, वेस्ट और हेलमेट दोनों के साथ अपग्रेड हो जाता है। बट क्या आपको एक बात पता है कि पहले free fire में अगर हम वेस्ट अपग्रेड करते थे, जो वेस्ट अपग्रेडर होता है ये वाला, अगर हम इसे अपग्रेड यूज करते थे तो सिर्फ हमारा वेस्ट अपग्रेड होता था, हमारा हेलमेट अपग्रेड नहीं होता था। इसलिए इसका नाम सिर्फ और सिर्फ वेस्ट अपग्रेडर है, क्योंकि पहले के टाइम पे ये वेस्ट अपग्रेड ही करता था, हेलमेट अपग्रेड नहीं करता था। फिर बाद में कुछ समय बाद इस चीज को चेंज किया एंड वेस्ट के साथ साथ हेलमेट को भी अपग्रेड करने लगा ये अपग्रेडर।
और इस चीज़ के बारे में शायद ही किसी को पता होगा। एंड ये आज से दो साल पुरानी बात है, दो साल पहले की पुरानी बात है।
That's really interesting.
Oldest thing number two and ये ज़्यादा ओल्ड नहीं है, ये चीज़ शायद आपको पता होगी। एंड ये स्पेशली मैंने आपके मेमोरी के लिए इस चीज़ को रखा है यहाँ पे, क्योंकि बहुत लोगों को ये चीज़ पता हो सकती है। आपको ये चीज़ तो याद होगी, पिंक डायमंड याद है ना? अगर आप आज से एक साथ डेढ़ साल पहले से खेल रहे हो तो आपको पिंक डायमंड के बारे में तो पता ही होगा। और आपको ये वाला इवेंट भी याद होगा, इसमें हमको एक डायमंड इन्वेस्ट करना है, फिर उसके बाद हमें तीन डायमंड मिलते थे। एंड इस चीज़ का फायदा तो आप लोगों ने बहुत उठाया होगा अगर आप एक OLD PLAYER हो तो। बट अभी के टाइम पे हमारे free fire गेम में ये वाला इवेंट तो एग्जिस्ट करता ही नहीं है, उसी के साथ साथ ये पिंक डायमंड भी एग्जिस्ट करते नहीं है।
Yeah.
अगर आप एक न्यू प्लेयर हो तो मैं आपको बता दूं, पिंक डायमंड की प्राइस सिर्फ और सिर्फ एक डायमंड हुआ करती थी और वो हमें स्टोर में अवेलेबल मिलती थी। एंड ये इवेंट में क्या सीन था कि आपको कुछ भी एक डायमंड का खरीदना है, देन उसके बाद आपको तीन डायमंड मिलेंगे। एंड ये डेली का इवेंट हुआ करता था, तो इससे हम एक डायमंड का पिंक डायमंड खरीदते थे एंड उसके बदले हमें तीन डायमंड मिलते थे, मतलब डेली के दो डायमंड फ्री। एंड इस चीज़ का तो मैंने काफ़ी ज़्यादा फायदा उठाया था, बट ये बहुत जल्द फिर free fire से हटा दिया गया। तो क्या आपको ये चीज़ पता थी? ये बात मुझे कमेंट में जरूर से बताना। Oldest thing number one, and अभी के टाइम पे सबसे ज़्यादा रेयर बंडल कौन सा है अगर मैं आपसे पूछूं तो काफ़ी बंदे बोलेंगे क्रिमिनल स्क्वाड, काफ़ी बंदे बोलेंगे hip hop bundle and sakura bundle. But पहले के टाइम पे आज से कुछ दो या ढाई साल पहले कोई इन बंडल को पूछता था नहीं था।
And
बहुत से लोगों को तो हिप हॉप कौन सा बंडल है, साकुरा कौन सा बंडल है और ये क्रिमिनल बंडल कौन सा है ये भी पता नहीं था। पर्सनली मुझे खुद पता नहीं था। आज से कुछ एक साल पहले ये सब बंडल ट्रेंड में आया है। बट पहले क्या आपको पता है कि सबसे ज़्यादा रेयर और सबसे ज़्यादा डिमांडिंग बंडल कौन सा हुआ करता था? और बहुत ज़्यादा रेयर एंड सबसे ज़्यादा डिमांडिंग हर एक प्लेयर को बंडल चाहिए ही चाहिए। बट आज के टाइम पर उस बंडल की कोई वैल्यू नहीं है। मैं बात करूँ आज से दो या ढाई साल पहले की, तो उस बंडल का नाम है स्ट्रीट बॉय बंडल। और आप लोग सोच रहे हो भाई इस बंडल में ऐसा क्या खास है, बट मैं बोल रहा हूँ ना, अभी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, आज से दो या ढाई साल पहले की। ये बंडल सब बंदे को चाहिए। पता नहीं इस बंडल में ऐसा क्या खास लगता था, शायद इसके शूज़ में जो एनिमेशन था वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक था, इसलिए शायद लोग बंडल को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते थे।
इस
तो आपके पास क्या ये बंडल है मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। वैसे तो अभी ये स्टोर में अवेलेबल सबसे ज़्यादा महंगा आइटम स्टोर का पंद्रह सौ डायमंड में मिलता है, मेरे पास है ये।
और सच
सच में पहले मुझे भी ये बंडल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता था, मैं भी इस बंडल के पीछे पागल था। और काफ़ी समय बाद मुझे मिला जब वो गिफ्ट वाला ऑफ आया था। फिर उसमें मैंने अपने दोस्तों को बोला यार गिफ्ट कर दो। दोस्तों के अकाउंट में मैंने ही टॉप अप किया था एंड मैंने वहाँ से गिफ्ट करवाया था। बाय द वे आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है गाइस सच्ची में, तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके बाजू में बेल नोटिफिकेशन बेल है उस ऑल पे जरूर सेट कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोग हमारे चैनल पे free fire से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलता रहेगी। एंड फेसबुक एंड इंस्टा के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाकर प्लीज फॉलो कर लेना। INSTAGRAM पे हम लोग हंड्रेड के फॉलोअर्स के बहुत ज़्यादा करीब है, तो प्लीज अगर आपने अभी तक फॉलो नहीं किया इंस्टा पर जाकर फॉलो कर लेना, लिंक इज इन डिस्क्रिप्शन। तो अब मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye guys, love you and peace out, thanks for watching.